आलो दोस्तों मैं हूँ दीपक देवू तो आलो रामसभी का मेरी चेनल पर स्वागत है भाईयों हम आपको बताएंगे बीते 24 गंटे में कहा कहा राजस्थान कंदर कितनी बरसात हुई है क्योंकि भाईयों पिछले 24 गंटे में राजस्थान में बारसा ने जन जीवन अस्त्वियस्त कर दिया है और हम आपको बताएंगे आनवाले 24 गंटे में किन किन जुरू में फिर से रेड अलर्ट जारी क्या है उसकी सारी बिल्कुल ताज जानकारी तो भाईयो वीडियो अंतक पूरा देखना अगर आप हमसे जुन्दत आते हैं नीचे लाल कलगा सब्सक्राइब बिटन दबा कर हमा साज जुड़ सकते हैं सब्सक्राइब बिटन दबाते ही बेल आइकन जुरू दुबाना ताकि मैंने कोई भी नई वीडियो डालू उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास जिया वायो राष्तान कंदर एकदम से काली घटाएचा गई है और तेज हवार गरजना के साथ जमाजम बरसात हुए कोटा जिले गंदर बादल पोने घंटे तक करीब दो इंच बरसा गए बादल तेज गती के साथ हुई इस बरसा से नजी नाले उखार पर आगे और सहर की सड़कों पर बेह निकला पानी केई निचले लागों में पानी भी बर गया इस से पहले करीब सुवित दस बजे बादल चाये रहे और बूंदा बांदी हुई थी उसके बाद मोसम खुल गया था लेकिन दोपेर बाद अजानक बादल चागे और तीन बज़के तीस मिनटे पर तेज हुआ और बिजली कड़कने के साथ बारिस का दोर कोटा के अंदर सुरू हो गया तेज बारिस के चलते जन जीवन ठेर सा गया था और जमाजम बारिस से दोर पोने घंटे तक वहाँ पर कोटा कंदर चला आपको बटताना चाहते हैं इस बार बरसात रिकोर्ड पर रिकोर्ड बनाती जा रही है इस सीजन का मानसून रिकोर्ड बनता जा रहा है कोटा में मानसून की बारिस का ओचता आकड़ा था 638 सिमेम इस बार यह आकड़ा 1421.6 तक पहुँच चुका है यानि की भायों पिछले साल से दोगुनी बारिस अब तक पहुँच चुकी है पिछले आकड़े देखे तो 40 साल में मातर तीन बार 1000 इम बरसात का आकड़ा वहीं आपको बताना चाते हैं कल बरसां से सड़के दरिया बन गई थी और छोटे बड़े नाले सब उपहन पर आ गए थे नालो को पानी सड़कों पर आ गया था इसमाल इसकेल इंडिस्ट्रीज एरिया में SBI बेंक के पास सड़क पर एक फिट पानी तक भर गया था इससे लोगो को आज वाई में परेशानी हुई थी वहीं आप पताना चाते हैं केश्व पाटन की जी आवाई वाई यू बात करते हैं बूंदी जिले की बूंदी जिले में मोसम नेगवा फिर्से करवट बदली और सुबे सही बादल चाहर रहे है बूंदी सहर में सुबे 11.15 ब पूरे जालावाड बूंदी और कोटा जिले में जमकर बरसाथ दर्च की गई है अब माउग बताते हैं आनवाल 24 गंटे में किन किन जिलों में हाई अलट जार गया है बायो फिर से जालावाड कोटा पाली इन 6 जिलों में मुसलदार बरसाथ आनवाले 24 गंटे में रिकोर्ड की जा सकती है मुसल विग्यानिक अनुसार इन जिलों में अगले 24-48 गंटे में मुसलदार बरसाथ हो सकती है तो आप भी साउधान रहना तो भायो यह थी पूरे राष्तान की मुसलदार जिसके तेत हमना आपको जानकारी दे दिये कहां कहां कितनी बरसाथ होई अगर आप भी अपने जिलिया राज्य की मुसलदार जानकारी आपको दे देंगे कि वहाँ पर कोश्या मुसम रहेगा तो भायो अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करें वीडियो को जाज़दा सियर करें फेस्व वाट्सप सभी जगे ताकि सभी भायो और बेनों के पास ये वीडियो पहुंचे और वो भी मुसम की ताज्यानकारी जान सके तो वीडियो में आज के तरह ही भायो जे हिंच जे भारत